आज हम लोग यहाँ पर जीवाजी यूनिवर्सिटी 3rd year का फाउंडेशन कोर्स का सोल्यूशन देखेंगे, यानी आप लोग इसे Answer की भी कह सकते हैं, जो कि बीएससी के अलावा बीए b.com वाले भी होते हैं। तो इस वीडियो का आराम से देख सकते हैं क्योंकि आपका जो सिलेबस है वो सेम ही है। अब यहाँ पर हम एक एक करके डिटेल्स क्वेश्चन देखेंगे। आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि हम आप लोग के लिए काफी ज़्यादा मेहनत करते हैं। और ये पेपर आपका पहला पेपर फाउंडेशन का होगा, जिसमें से आपका पहला हिंदी फाउंडेशन का, दूसरा आपका इंग्लिश, जिसे हम लोग English language and communication skills भी कहते हैं। और ये आपके दो घंटे का पेपर होगा, जिनमें से आपका मैक्सिमम मार्क सौ नंबर का रहने वाला है। आपका पहला पेपर पचास क्वेश्चन का होगा एंड सेकंड पेपर भी आपका पचास क्वेश्चन के यहाँ पर होने वाला है। अब आइए एक एक करके पूरे क्वेश्चन को डिटेल समझते हैं ताकि आपको भी पता लग सके कि आप कितने मिस्टेक पेपर में किए हैं और कितना आप लोग यहाँ पास अच्छे नंबर करके आए हैं। पहला क्वेश्चन आता है, भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म कहाँ हुआ था? पहला मिनट का ही है तो आप लोग इजीली कर पाएंगे। पहला क्वेश्चन होशंगाबाद में होगा। अब बहुत लोग कंफ्यूज होंगे, बहुत लोग के मॉड्यूल में होशंगाबाद की जगह नर्मदापुरम यहाँ पास लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पास मैं बता दूं कि पहले जो नर्मदापुरम है उसके पहले आपका होशंगाबाद नाम था, लेकिन उसको चेंज करके यहाँ पास नर्मदापुरम कर दिया गया है। आप लोग याद रख लीजिएगा। एंड इसके बाद फिर आपका दूसरा क्वेश्चन आता है, वन में कौन निश्चित है? तो इनमें से आप कह सकते हैं गोंड जनजाति जो वन में निश्चित है। इसके बाद फिर आपका अगला क्वेश्चन आता है, सतपुड़ा के जंगल कविता किस विषय पर आधारित है? प्रकृति एवं वन जीवों पर यहाँ पास आधारित है। इसके आगे फिर और भी क्वेश्चन आते हैं, जैसा कि यहाँ पर आपका चौथा नंबर आता है, सतपुड़ा के जंगल कविता में किस नदी का वर्णन यहाँ पास क्या है? नहीं है। याद रखिएगा नहीं है। यहाँ पास आपका गंगा नदी का यहाँ पर वर्णन नहीं है। बाकी अगर यहाँ पर दिया जाता है सतपुड़ा जंगल कविता में किस नदी का वर्णन है, तो आप लोग यहाँ पास नर्मदा नदी कर सकते हैं। आप लोग क्लियर माइंड से ही क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिएगा। एंड इसके बाद पूछा गया है, जंगल अपने घनेपन के कारण कैसे दिखाई देते हैं? तो ये आपके उगते दिखाई देते हैं, यानी कि सी नंबर आपका राइट हो जाएगा। इसके बाद पूछा गया सतपुड़ा के जंगल किससे भरे हैं? तो ये आपके अजगरों से भरा हुआ है। फिर यहाँ पर पूछा गया सतपुड़ा के जंगल कहाँ पर है? तो याद रखिएगा कि सतपुड़ा के जंगल आपके मध्य प्रदेश में स्थित है, तो यानी कि आपका पहला नंबर राइट हो जाएगा। इसके बाद पूछा गया है वापसी कहानी की रचनाकार कौन है? तो ये आपका चैप्टर आता है वापसी, इसके अंदर जो रचनाकार हो आपका उषा प्रियंवदा जी हैं, तो ये याद रख लीजिएगा। फिर यहाँ पर पूछा गया है वापसी कहानी से ही कि कहानी में किसकी वापसी होती है, तो आप लोग याद रखिएगा डी नंबर गजाधर बाबू की। फिर यहाँ पर पूछा गया है वापसी कहानी क्या है, तो आपके यहाँ पर बी नंबर होगा पारिवारिक कहानी है, यानी कि फैमिली के अकॉर्डिंग ये कहानी पूरा चलता है, जिसमें गजाधर बाबू पूरे फैमिली के बारे में बताया गया है।
फिर इसके बाद फिर आपका ग्यारहवां नंबर का क्वेश्चन आता है, वापसी कहानी में किस परिवार का चित्रण है? तो यहाँ पास पूरा जो कहानी बनता है वो आपका मध्यवर्गीय परिवार का, यानी कि मिडिल क्लास फैमिली के बारे में यहाँ पास बताया गया है। फिर भाई पूछा गया है, नरेंद्र ने खाना ना खाने का गुस्सा किस पर उतारा है? तो यहाँ पर अपने पिता गजाधर बाबू पर उतारा था। फिर यहाँ पर पूछा गया है, वापसी कहानी में दो पीढ़ियों के बीच क्या चित्रण किया जाता है? आंतरिक, यानी कि आपका आंतरिक व्यवस्था यहाँ पर दिया गया है, तो आप लोग इतना याद रख लीजिएगा। एंड इसके बाद फिर हम लोग और आगे चलते हैं। यहाँ पास पूछा गया है गजाधर बाबू को पसंद है, तो गजाधर बाबू के यहाँ पास बेसन के लड्डू काफ़ी ज़्यादा पसंद था, यानी कि ए नंबर आपका राइट होगा। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपके 12 जनवरी को बनाया जाता है। तो ये आपके स्वामी विवेकानंद जी हैं, उनके जन्मदिन पर ही यहाँ पास बनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद जी के जन्म के समय का नाम क्या था? तो उनके बचपन का नाम नरेंद्र था, तो आप लोग कह सकते हैं नरेंद्र नाथ लगा सकते हैं। फिर यहाँ पास पूछा गया स्वामी विवेकानंद ने कितने वर्ष की आयु में गेरुआ वस्त्र धारण किया था? तो उन्होंने 25 वर्ष में ही यहाँ पास गेरुआ वस्त्र धारण कर लिए थे। फिर यहाँ पास अगला क्वेश्चन आता है, स्वामी विवेकानंद की माता का नाम क्या है? तो उनके माता का नाम भुवनेश्वरी देवी था, जो कि यहाँ पर राइट होगा। फिर यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया है, जितना बड़ा संघर्ष होगा उतनी ही शानदार क्या होगी, जीत होगी। किसने कहा था? स्वामी विवेकानंद जी ही कहा था, तो आप लोग इन्हें टिक कर लीजिएगा। फिर यहाँ पास आपके आता है शिकागो व्याख्यान के अनुसार स्वयं को कमजोर समझना सबसे बड़ा क्या है, पाप है, यानी कि आपको कभी भी अपने आप को कमजोर नहीं समझना है। और स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में कहा था। शिकागो व्याख्यान के अनुसार मनुष्य का प्रथम कर्तव्य क्या है? तो पहला कर्तव्य बनता है उनका प्रकृति रक्षण करना। तो यहाँ पर क्या करना है आपका, प्रकृति का संरक्षण करना, यानी पृथ्वी के यहाँ पास आपको बचाना है, यानी कि आपका ए नंबर राइट हो जाएगा। फिर यहाँ पर पूछा गया है विद्यानिवास मिश्र कौन से निबंधकार हैं? तो विद्यानिवास जी यहाँ पर ललित निबंधकार हैं। आंगन की पंछी भी यहाँ पास लिखी थी, तो ये आपके हिंदी भाषा में लिखा था। और फिर यहाँ पर पूछा गया है विद्यानिवास मिश्र ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा कहाँ से पूर्ण की थी? तो देखिए इनमें से बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, बहुत लोग यहाँ पास इलाहाबाद भी कर देंगे, लेकिन आपको मैं बता दूं कि उनका जो प्रारंभिक परीक्षा था वो आपके गोरखपुर में ही था। उन्होंने कॉलेज यहाँ पास एम ए से इलाहाबाद से किया था, तो यानी कि आपका ये राइट हो जाएगा। अब इसके बाद फिर आपका अगला क्वेश्चन आता है, आंगन में बच्चों की किलकारियों की तुलना किस आवाज़ से की गई है? तो यहाँ पास आप कह सकते हैं गौरैया की आवाज़ से की गई है। आंगन के पंछी पाठ में लेखक ने गौरैया की तुलना किस पौधे से की है? तो ये राइट हो जाएगा आपका तुलसी। फिर इसके बाद फिर आपका और आगे चलते हैं। फिर यहाँ पर पूछा गया है महात्मा गांधी का जो चैप्टर आता है उसमें महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये आपके पोरबंदर में हुआ था। फिर यहाँ पर पूछा गया है साबरमती आश्रम किस राज्य में स्थित है? ये आपके गुजरात में स्थित है। गांधी जी की आत्मकथा का क्या नाम है? तो उनके आत्मकथा का नाम सत्य के साथ मेरा प्रयोग, यानी कि यहाँ पर डी नंबर राइट हो जाएगा। यहाँ पर पूछा गया है गांधी जी कौन सी उपाधि दी गई है? तो गांधी जी को यहाँ पर महात्मा की उपाधि दिया गया है, यानी कि ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। फिर यहाँ पर पूछा गया है गांधी जी की हत्या किसने की थी? जो कि सबको पता होगा कि नथुराम गोडसे ने यहाँ पास गांधी जी की हत्या किया था। फिर यहाँ पर आता है महात्मा गांधी को राष्ट्रपति किसने कहा था? तो महात्मा जी को राष्ट्रपति सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ पास कहा था, यानी कि बी नंबर आपका राइट हो जाएगा। हिंदू धर्म को अन्य कौन से नाम से जाना जाता है, जिसे हम सनातन धर्म कहते हैं, यानी कि बी नंबर आपका राइट हो जाएगा। फिर इसके बाद फिर हम लोग और आगे चलते हैं। इसके बाद फिर अगला क्वेश्चन आता है, धर्म में नैतिकता का क्या कार्य करती है? यहाँ पर सेतु का कार्य करता है, तो आप लोग यहाँ पर राइट कर दीजिएगा। फिर यहाँ पास आपका त्रिपिटक ग्रंथ है, वो आपके सबसे प्रमुख ग्रंथ है और ये आपके कौन से धर्म में आता है? ये आपके बौद्ध धर्म में आता है। फिर यहाँ पास आपका अगला क्वेश्चन आता है, यीशु के अनुसार सबसे बड़ा दान कौन सा है? तो यीशु के अनुसार सबसे बड़ा दान यहाँ पर क्षमा दान होता है। फिर यहाँ पर पूछा गया है, जो समस्त इंद्रियों को जीत लेता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे यहाँ पर जीन कहा जाता है, यानी कि डी नंबर राइट होगा। श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म के संप्रदाय हैं? तो यहाँ पर कह सकते हैं ये दोनों आप ये आपके जैन धर्म के संप्रदाय है। फिर यहाँ पर पूछा गया है गुरुद्वार की भोजन विवरण व्यवस्था को क्या कहते हैं? तो उसे यहाँ पर लंगर कहा जाता है। महर्षि धर्म के प्रवर्तक कौन है? यीशु को ही हम लोग यीशु महर्षि भी कहते हैं, तो आपका यहाँ पर बी नंबर राइट हो जाएगा। इस्लाम में रोजा का अर्थ क्या है? तो इस्लाम में रोजा का अर्थ होता है उपवास करना, तो आप लोग इन्हें ध्यान रख लीजिएगा। इसके बाद फिर अगला क्वेश्चन आता है, इस्लाम में हज का अर्थ क्या है? इस्लाम में हज का अर्थ होता है तीर्थ यात्रा करना, यानी कि सी नंबर आपका राइट हो जाएगा। अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो अर्थ के आधार पर वाक्य आपके आठ प्रकार के होते हैं। फिर यहाँ पास आपका अगला क्वेश्चन आता है, ईर्ष्या का शुद्ध शब्द है। तो ईर्ष्या का शुद्ध शब्द आपका ए आता है, जो कि इस तरह लिखा हुआ है, जो कि यहाँ पर ईर, फिर यहाँ पर सा सतकोण का सा आधा सा है, फिर इसके बाद फिर या, जो कि रा की मात्रा है, यानी कि ईर्ष्या, यानी कि ये आपका राइट होगा। अनुवाद को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? तो अनुवाद को अंग्रेजी में ट्रांसलेशन कहते हैं, यानी कि बी नंबर राइट हो जाएगा। फिर इसके बाद पूछा गया है प्ररूप से क्या आशा है? तो प्ररूप से आपका रूपरेखा का आशा है, तो ये आपका रूपरेखा होगा। फिर हमें पूछा गया हिंदी की लिपि का क्या नाम है? तो हिंदी लिपि का आपका देवनागरी लिपि कहते हैं, तो आप लोग देवनागरी यहाँ पर टिक कर लीजिएगा। फिर हमें पूछा गया है लोकतंत्र एक प्रकार का क्या है? तो लोकतंत्र एक प्रकार का शासन व्यवस्था है, यानी कि डी नंबर आपका राइट होगा। फिर हमें पूछा गया है कला का जनक किसे माना जाता है? तो कला का जनक यहाँ पर भगवान शिव को माना जाता है, जिन्हें हम नटराज भी कहते हैं।
फिर यहाँ पर पूछा गया है मनोरंजन और सौंदर्यपरक आनंद के लिए क्या क्या लिखा जाता है, तो यहाँ पास कह सकते हैं साहित्य लिखा जाता है। का हिंदी का जो क्वेश्चन है यहाँ पर आपका कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद हम लोग बढ़ेंगे अपना इंग्लिश के। तो इंग्लिश में देख लेते हैं कितने क्वेश्चन है जो कि आपके इंपॉर्टेंट है और कितने क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं। तो इनमें से आपका पहला क्वेश्चन आता है which poem was written by Stephen Spender. तो इनका जो पहला पोएम किसके द्वारा लिखा गया था, का फ्यूनेरल ब्लूज आपका राइट हो जाएगा। The figure of speech use in the line she process the house, तो ये आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा पर्सोनिफिकेशन, यानी कि आपका सी आपका राइट है। फिर यहाँ पर पूछा गया है the movement of train in the poem the express, जहाँ आपको हैज़ बीन कंपेयर्ड बताना है, तो यहाँ पर आपका आएगा अक्वीन, यानी कि आपका ये राइट है। Stephen Spender served as a literary editor, तो यहाँ पर लाइटरेरी एडिटर के लिए आपका होरिजोन आएगा। फिर यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन आता है how does the train appear in the night in poem the express, तो यहाँ पर आपका राइट क्वेश्चन हो जाएगा लाइक अ कमेंट मूविंग, तो यहाँ पर आपका सी नंबर राइट है। फिर इसके बाद फिर अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया what is the heavy page of that in poem the express, तो यहाँ पर आपका सियोमेट्री यहाँ पर राइट हो जाएगा, यानी कि डी। फिर इसके बाद फिर अगला क्वेश्चन पूछा गया है the world is too much with us in, तो यहाँ पर आपका होगा सोनेट, यानी कि B number. The main theme of the world is too much with us, तो इसका आपका राइट आंसर होगा connection between mankind and nature, यानी कि सी नंबर आपका यहाँ पास राइट हो जाएगा। इसके बाद फिर आपका अगला क्वेश्चन है what is the tone of the poem the world in too much with us, तो यहाँ पास आपका तो यहाँ पास आपका राइट आंसर हो सकता है एंग्री। लेकिन जब मेडूल देखा था तो मेडूल में यहाँ पास पैसिनेट के बारे में पूछा गया था, तो यहाँ पर देख सकते हो उसका स्पेलिंग पैसोनेट, तो यहाँ पर पैसिनेट के बारे में दिया गया था। इसके अकॉर्डिंग एक शब्द और था एंग्री, तो अगर आपका क्वेश्चन पेपर पेपर में तो आप लोग टिक कर लीजिएगा, अगर यहाँ पर नहीं दिया है तो आप लोग यहाँ पर एंग्री कर सकते हैं। In poem the world is too much with us the wind is compare to, तो यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा स्लीपिंग फ्लावर्स, यानी कि ए नंबर आपका राइट है। फिर यहाँ पर पूछा गया है what is the meaning of the title of the use poem the world is too much with us, तो इसका होगा आपका B number people are engrossed in, तो आप लोग यहाँ पर पीपल आर जो इंग्रोस्ड है आप लोग इसको कर लीजिएगा। William Wordsworth belong to which period of English literature, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, यानी रोमांटिक, जो कि यहाँ पर राइट है। Who are the god mentioned in the poem the world is too much with us, तो इसका आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा जो कि आपका सी है। Who wishes to remain as pagan in the poem the world is too much with us, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो ट्राइटन, यानी कि आपका ए नंबर आपका राइट है। इसके बाद फिर आपका अगला क्वेश्चन आता है how much money does the narrator want to deposit in the bank in my financial career, तो यहाँ पर आपका फिफ्टी सिक्स डॉलर्स राइट हो जाएगा।
फिर भाई पूछा गया what is name of accountant, तो यहाँ पर क्या नाम है, तो इनका नाम हो जाएगा मोंटगोमेरी। यहाँ पर मोंटगोमेरी आपका राइट हो जाएगा। इसके बाद पूछा गया the narrator kept in silver dollars, तो यहाँ पर उनका राइट हो जाएगा शौक। इसके बाद फिर आपका आता है स्टीफन लिलोक वाज आ क्या थे यहाँ पर टीचर थे, यानी कि ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। यहाँ पर पूछा गया who is describe as a grave claim man in financial career, तो यहाँ पर आपका द अकाउंटेंट आपका राइट जाएगा। तो मार्क ट्वेन का रियल नेम क्या था, सैमुअल क्लीमेंस आपका बी नंबर राइट हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन आता है who called Mark Twain the father of America literature, तो यहाँ पर कह सकते हैं विलियम फ्लॉन्कर, यानी कि आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। Running for the governor written by Mark Twain, तो इसका आपका राइट क्वेश्चन हो जाएगा एन एस ए, यानी कि सी नंबर आपका राइट है। The writer of running for the governor was nominate to run against, तो इसका आपका, इसका आपका सी नंबर होगा वुडफोर्ड एंड हॉफमैन, यानी कि आपका सी नंबर यहाँ पास राइट है, ना कि नन ऑफ these. ओके, तो यहाँ पास आप ये कर लीजिएगा। तो यहाँ पास आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पास आता है how many witness were there to Mark Twain forgery as per the newspaper, तो यहाँ पास आपका 34 आएगा, यानी कि सी नंबर आपका राइट है। फिर यहाँ पर पूछा गया for which state the narrator was nominate to run for governor, तो यहाँ पास आपका ए होगा न्यूयॉर्क, तो आप लोग यहाँ पर राइट किए हैं। फिर यहाँ पर पूछा गया the introductory paragraph of an essay require the topic this and, यहाँ पास क्या हो जाएगा आप, तो यहाँ पास आपका मैन एंड सपोर्टिंग डिटेल ये आपके दोनों होंगे, यानी कि सी नंबर आपका राइट है। We can write a short और लॉन्ग एसे, तो यहाँ पास आपका ट्रू हो जाएगा। फिर यहाँ पास आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया है descriptive essay describe a place और पर्सन, तो यहाँ पास भी आपका ट्रू हो जाएगा। फिर यहाँ पर पूछा गया a good essay has the characterise expected, यहाँ पास आपका आएगा राइट क्वेश्चन फैकनेस, यानी कि आपका सी नंबर यहाँ पास राइट है। यहाँ पर फिर पूछा गया है कैस्टल इन द एयर, तो कैस्टल इन द एयर का आपका राइट क्वेश्चन हो जाएगा विजनरी प्रोजेक्ट, यानी कि तीस का बी नंबर यहाँ पास राइट है, तो यहाँ पर विजनरी प्रोजेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर पूछा गया है प्रोक्स एंड कॉन्स, तो प्रोक्स एंड कॉन का यहाँ पर गुड एंड इविल, यानी कि ए नंबर यहाँ पास राइट। इन आर नटशेल, तो यहाँ पर आपका राइट क्वेश्चन होगा ब्रीफ लाइफ, डी नंबर राइट हो जाएगा। फिर पर पूछा गया he gets on my nerves, तो यहाँ पास आपका राइट क्वेश्चन हो जाएगा इरिटेट मी, तो यानी कि बी नंबर आपका यहाँ पास राइट है। फिर मैं पूछा गया which should not be a part of resume, ऐसा कौन सा पार्ट है जो कि रिज्यूम का नहीं है। रिलीजन, यानी कि हम धर्म के बारे में रिज्यूम में ऐड नहीं कर सकते हैं। हम यहाँ पर अपना, अपना नाम हो गया, एम्प्लॉय हिस्ट्री हो सकता है, कॉन्टैक्ट information भी हो सकता है और एजुकेशनल के बारे में, लेकिन यहाँ पास हम लोग धर्म के बारे में नहीं लिख सकते हैं, यानी कि आपका सी नंबर यहाँ पास हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपका क्वेश्चन आता है resume is a word of which language, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंच। करिकुलम विटनेस यानी कि सीवी के बारे में पूछा गया है, तो यहाँ पर इसका जो लैंग्वेज होगा वो आपका लेटिन है, ए नंबर राइट होगा। फिर इसके बाद सैंतीस क्वेश्चन आता है आपका which one of these point do you include in a introduction, यानी कि आप कह सकते हैं नॉन ऑफ these, यानी कि आपका राइट हो जाएगा। फिर अब पूछा गया है in essay writing what does conclusion include, तो इनमें से भी आपका क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ this यहाँ पास हो जाएगा। एंड इसके बाद फिर हम लोग अगले क्वेश्चन में बढ़ेंगे, if you up strain you won't face back and neck pain problem, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं का sit, if you sit up, तो यहाँ पर आप लोग ए नंबर कर सकते हैं। का अगला क्वेश्चन यहाँ पास आता है और यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि जो भी प्रॉब्लम्स आपको यहाँ पास आ रहे हैं आप लोग प्लीज़ मुझे अपने क्वेश्चन पेपर सेंड कर दीजिए, टीम मिलकर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर देंगे। आगे भी आप लोग के लिए ऐसे हेल्पफुल वीडियो बनाते रहेंगे। एंड यहाँ पर पूछा गया है अगला question, she is dashed about her success, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा कॉन्फिडेंट, यानी कि ए नंबर आपका यहाँ पर राइट है, ना कि यहाँ पर कॉन्फिडेंट, तो यहाँ पर आपका नहीं। अब यहाँ पर फिर आपका अगला क्वेश्चन आता है टू फ्रेम अ पर्सन, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा to make a person seen to be guilty, यानी कि आपका इकतालीस क्वेश्चन का ए नंबर आपका राइट है। फिर यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन आता है ही promotion is on the card, तो यहाँ पर आपका आएगा डी नंबर आएगा प्रोपेबल। एंड इसके बाद फिर आपके आता है any individual can file an F I R, यानी कि यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा, क्राइम के अकॉर्डिंग ही होता है, तो इसका आपका ऑल ऑफ this हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपका पूछा गया है is the flight on schedule, यहाँ पर जो फ्लाइट है आपका यहाँ पर शेड्यूल पर है। ओके, फिर यहाँ पर पूछा गया है what is my desk number, तो यहाँ पर आपका आएगा सीट नंबर, यानी कि आपका पैंतालीसवां नंबर का सी है। Are links from a blog to another blog are known as, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा बैक लिंक्स। जब हम लोग कोई भी ब्लॉग को लिखते हैं तो यहाँ पर बैक लिंक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके ब्लॉग को रैंक करने के लिए। फिर यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन आता है what U R L standard form, तो इसका फुल फॉर्म आपका हो जाएगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, यानी कि ए नंबर आपका राइट है। Which of the following resource are needed a blog, तो इसके लिए आपको कौन कौन से रिसोर्स की ज़रूरत पड़ती है आपको ब्लॉग बनाने के लिए। यहाँ पास आपका ऑल आ जाएगा। आप लोग को ब्लॉग बनाने से पहले आपको सबसे पहले डोमेन नेम चाहिए, फिर उसके बाद आपको एक होस्टिंग प्रोवाइड कराना पड़ता है जिसके अकॉर्डिंग आपका ब्लॉग शो होने लगता है। डोमेन नेम आपका एक ब्लॉग का नेम होता है, होस्टिंग के कारण ही आपका ब्लॉग इंटरनेट पे शो होता है। प्लस उसको रैंक कराने के लिए आपको कॉन्टेंट लिखना पड़ता है, यानी कि तीनों चीज़ आपके इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर पूछा गया है व्हाट इज़ ब्लॉगिंग, तो ब्लॉगिंग क्या है? तो ब्लॉगिंग एक प्रकार का आपका पब्लिक रिटर्न कंटेंट है, यानी कि एक वेबसाइट है जिसमें हम लोग लिखते हैं। एंड इसके बाद फिर आपके आता है डिलीट ईमेल आर स्टोर। जब डिलीट करते हैं तो वो आपके ट्रेस में यहाँ पर क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। तो आप लोग इन बातों को ध्यान रख लीजिएगा। तो आइनो के इस क्वेश्चन पेपर में हमने देखा कि बहुत सारे क्वेश्चन आपके राइट थे और कुछ कुछ क्वेश्चन यहाँ पास आपके रॉन्ग थे। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपका पेपर गया था। एंड ऐसा ही पेपर आप लोग और अच्छे से करके आइएगा। प्लस जो भी प्रॉब्लम आप तो हमें क्वेश्चन पेपर सेंड कर दीजिएगा। या आपका पचास क्वेश्चन पूरा कंप्लीट कर लिए हैं। आप लोग जीवाजी यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग भी और भी यूनिवर्सिटी से आते हैं तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आपके इसी से बनेंगे। क्योंकि अब आपके यहाँ पर सिलेबस क्या हो गया है, एन ई पी के अकॉर्डिंग हो गया है, यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी अकॉर्डिंग यहाँ पर हो चुका है। इसलिए आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। तो चलिए मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।